प्रिया शिक्षको नमस्कार राश्ट्रिय मुक्त विद्याले शिक्षा संस्थान में आपका स्वागत है डिप्लोमा इन एल्वेंट्री एजुकेशन प्रोग्राम में दाखिला बंद हो चुका है और मैं आशा करता हूँ कि आपने आपना नामांकन करा लिया है डिप्लोमा इन एल्वेंट्री एजुकेशन में नामांकन के लिए आपको बहुत बहुत बढ़ाई हम लोग ये तै कर रहे हैं कि आपका कंटैक्ट प्रोग्राम कहां होगा एक बार ये तै हो जाता है फिर आपको सूचना मिलेगी और उन केंद्रों पर आप आके अपने शिक्षकों से मिल सकेंगे और उनके लेक्चर भी सुन सकेंगे और आपको जो दुविधाएं होंगी जो आपके मन में प्रश्ण होगा वो भी पूछ पाएंगे ये सारी सुविधाएं बिलकुल मुफ्त हैं आपने अपना पहले वर्ष का फीज पे कर दिया है इसलिए अब जो भी सिवाएं मिलेंगी वो सब मुफ्त होंगी आपको कहीं भी कोई भी पैसा देने की आविशकता नहीं है हम लोगों को ऐसी सूचना मिली है कि कई विध्यालेों में कुछ लोग जाकर के पैसा मांग रहे हैं कि आपका रेजिस्ट्रेशन पूर्ण कराने के लिए कुछ फीज देना पड़ेगा कुछ लोग इंटरनेट पर अपने लेक्चर्स भी डाल रहे हैं और ये कह रहे हैं कि हम लोगों ने पुस्तक तयार कराया है जो आपको भेजेंगे तो आप इस पते पर डीडी भेजिए या आपके नाम वी पी पी आएगा तो उसको आप लेंगे ये सब गलत है और फ्रॉड है किसी भी बाहर की संसा से ना कोई पुस्तक खड़ी दे ना उनकी बातों का ध्यान दे ये पूर्णत सरकारी कारेकरम है जो भारत सरकार का मारस संसाजन विकास मंत्रा ले चला रहा है और आपने जो फीज दे दिया है उसके बाद सिर्फ दूसरे वर्ष का फीज और लगेगा और परीक्षा का फीज लगेगा जो आप आउनलाइन पे करेंगे और केवल एनाई उसके पोटल पर जाके पे करेंगे किसी भी वेक्ति को किसी भी संस्ता को और कोई पैसा देने के आवशक्ता नहीं है हम लोगों ने कोई भी किताब नहीं छापा है हम चाहते हैं कि आप ये पूरी सामग्री अद्धिन सामग्री आउनलाइन पढ़ें इसलिए ये स्टडी मिटीरियल हमारे स्वैम प्लैटफॉर्म पर डाला गया है ये मिटीरियल जो स्वै अद्धिन सामग्री है वो हर दिन बदल रहा है हम नए नए लेक्चर्स में चोड़ रहे हैं जहां जो चीज़ें पुरानी हो गई उसको बदल रहे हैं इसलिए कोई भी वेक्टि आपको ये नहीं कह सकता है कि ये नए उस के अध्धिन सामग्री पर आधारित पुष्टक तयार की गई है इसलिए आप इसको पढ़ने तो काम चल जाएगा कोई नहीं जानता है कि हमारी सामग्री कब बदल गई किसी से भी पुष्टक ना खरी दें वो लोग क्वालिटी मिटीरियल नहीं बना सकते हैं और सब स्टैंडर्ड घटिया सामग्री पढ़के आप अपना भी विकास नहीं कर पाएंगे और परीक्षा में भी अच्छा नहीं कर पाएंगे इसलिए स्वैम प्लैटफॉर्म पर जाएं और अपना रेजिस्ट्रेशन कराएं स्वैम भारत सरकार ने एक प्लैटफॉर्म बनाया है जो इंटरनेट पर उपलब्थ है आपको www.swayam.gov.in पर जाना होगा वहाँ पर आपको रेजिस्टर लिखा होगा या लॉग इन लिखा होगा अगर आप पहली बार जा रहे हैं तो रेजिस्टर पर क्लिक करिए अपना नाम, पता, इमेल आईडी ये सब भरना होगा और आप उस पर मुफ्त रेजिस्टर हो जाएंगे कोई पैसा देने की आवश्चक्ता नहीं है वहाँ अपनी अधियन समगरी मिलेगी लेक्चर्स भी सुनने को मिलेगा आप के प्रशन होंगे जिनका उत्तर दे के आप अपना जाँच कर सकते हैं कि आपने कितना सीखा ये पूरा फ्री है कोई पैसा नहीं लगेगा आप स्वैम पर जल्दी जाएए और अपने को रेजिस्टर करिए और पढ़ाई दिखाई शुरू करिए अगर स्वैम पर रेजिस्टर करने में कहीं कोई परेशानी आ रही है इंटरनेट स्लो है तो आप NIOS के वेबसाइट जो www.nios.ac.in है उस पर जाकर के स्वाध्यन सामगरी डाउनलोड कर सकते हैं यह उतना अच्छा तो नहीं है जितना स्वैम पर रखा गया सामगरी है लेकिन काम चल सकता है मुझे लगता है कि आप Android फोन यूज़ कर रहे होंगे हम लोगों ने अपने अध्यन सामगरी Android फोन पर चलने वाले आप पर भी डाला है तो अगर गूगल प्ले स्टोर में जाएं और नाई उएस अंडर स्कोर डी एल एड खोजे तो आपको डी एल एड का अप मिलेगा जिसको आप अपने मुबाइल पर डाउन लोड कर लें इस अप पर सारा अध्यन सामगरी डाला गया है कुछ आडियो लेक्चर्स भी डाले गए है आपका हैंड बुक है और तमाम जानकारियां इस पर दी गई है इसको हम लगातार बदल रहे हैं लगातार इस पर नई चीज़ें डाल रहे हैं तो आपको ये अध्यतन सूचना देता रहेगा इसको डाउनलोड करें और अपने पास रखें ताकि आप को पता चले कि क्या पढ़ना है कब क्लासिस लग रहे हैं कब परिक्षा का फॉर्म भरना है और कहां परिक्षा होगी ये सारी चीज़ें आपको वहां मिलेंगी तो इसको डाउनलोड करें ये भी मुफ्त है ये सारी सुवधाएं फिर से मैं एक बार दोराना चाहूंगा मुफ्त है कोई पैसा देने की जरूत नहीं है आपके दुतिय बर्स में आप जब दुतिय बर्स का फीज देंगे तभी आपको फिर दुबारे अपना फीज भरना पड़ेगा हम लोगों ने रेडियो पर भी आपको सामगरी उपद कराने का प्रयास किया है आपके छेतर में कोई कम्यूनिटी रेडियो होगा उनसे संपर्क करें हम लोगों ने अपना आडियो प्रोग्राम अपने वेबसाइट पर डाला है और कम्यूनिटी रेडियो से हम लोगों ने एक अनुबंध किया है M.O.U किया है हम लोगों ने उनको अधिकार दिया है कि हमारे आडियो प्रोग्राम्स डाउनलोड कर सकते हैं और उसको अपने community radio पर चला सकते हैं, आप उनको आग्रह करें कि इन कारिक्रमों को वो अपने community radio पर चलाएं, हमारा मुक्त विद्यावानी web radio भी है, अगर आप nios के website पर जाएं www.nios.ac.in तो आपको वहाँ पर link मिलेगा मुक्त विद्यावानी, उसको क्लिक करें, तो आप हम वेब रेडियो पर जाएंगे, सोमवार से सुक्रवार, तीन बजे से हम इस पर अपने शिक्षकों के लिए, डियलेट प्रोग्राम के शिक्षकों के लिए कारेक्रम प्रसारित कर रहे हैं, आप अच्छे लोगों के विद्वानों के lecture भी सुन सकेंगे, और उनसे अपने प चीज का पे करना है, ये सारी जानकारी आप यहां पा सकते हैं, जो आपके शिक्षक यहां से अपना लेक्षर मुक्त विद्यावानी पर कर रहे होंगे, वो इन प्रशनों का उत्तर देंगे, तो सोमवार से सुक्रवार तक कभी आप NIOs के वेब साइट पर लॉगिन करें, इसके लिए आपको इंटरनेट की आविशक्ता होगी, और मुक्त विद्यावानी के लिंक पर क्लिक करके आप हमारी लेक्षर सुनिए, अगर आपको कोई प्रशन पूछना है, कोई चीज की जानकारी पानी है, हमारा टॉल फ्री नंबर है, इस पर फोन करने का कोई पैसा नहीं लगेगा, यह है 1800-9393, आप फोन करें और वहाँ जो भी भाई बन बैठे हैं, उनसे अपना प्रशन पूछें और अपने प्रशनों का उत्तर पाएं, यह आपके पढ़ाई लिखाई से संबध्यत प्रशनों का उत्तर नहीं दे पाएंगे, यह वेवस्ता संबंधी प्रशनों का उत्तर दे पाएंगे, और इनसे आपके वेवस्ता संबंधी प्रशन पूछें, आप अगर एडमिशन ले लिए हैं और कैंसल कराना चाहते हैं, उसके लिए मेल भेज सकते हैं, आप अगर अपने पते में या दूसरी चीज़ में कोई शुद्धी कराना चाहत हैं, और अशुद्धी हो गई है, तो उसके लिए आप मेल भेज सकते हैं, अगर आपने फीज पे किया है और फीज वापस लेना चाहते हैं, नाम कटवाना चाहते हैं, उसके लिए मेल भेज सकते हैं, या जो दूसरी जानकारियां हैं, उसके लिए मेल भेज सकते हैं, हम मैंसे ये बकाया था और आपको मौका नहीं लग रहा था खास करके हमारे मानव संसाधन विकास मंत्री मानिय स्री प्रकाश जावडेकर जी इस कारेकरम के बारे में बहुत उत्सुक हैं और वो हमेशा पूछते रहते हैं कि कारेकरम कैसा चल रहा है शिक्षक परिशानी तो न है शिक्षकों में और चिंता भी है उनका ये सपना है कि ये कारेकरम अच्छा चले और सारे सिक्षक एक डिप्लोमा करें और अपने नौकरी बचा पाएं क्योंकि 31 मार्च 2019 के बाद ऐसे सिक्षक जो डिप्लोमा नहीं किये हैं उन्हें नौकरी में रहने का अधिकार नहीं अच्छी तरह से करें और जो भी सुर्वधाय चाहिए वो बताएं ताकि हम वो उप्लक्त करा सकें बहुत बहुत धन्यबाद नमस्कर